नमस्कार मेहुद वे भिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है चार अगस्त दिन रविवार खब्रक्यों बढ़ने से पहले एक मेदर सुर्खियों पर अब कोटिंग संचालकों को संस्थान के रिबंधन के लिए पोटल किया जाएगा विक्सित बहार नजिस्टेशन वर ड्राइविंग लाइसेंस से लिंक फोन नमबर अपडेट नहीं रहने पर होगी कारवाई प्रदेश के चार लाग से भी जादा कसानों को सचाई के लिए मिलेगी बिजली पित्री पक्षमिरा के देट परिटन विभाग लेकर आया है सांदार टूर पैकेज बिहार की नौ महिला मुखिया को स्वतंतरता दिवस के अबसर पर पी एम मोदी करेंगे सम्माने आज भारत और स्रिलंका के बीच वंडे मैच का दूसरा मुकाबला अब चले बढ़ने अब तक के 25 बरी खबरों के उग्रिस्तार से SSC ने विभिन विभागों में ट्रांसलेटर के पदों पर निकाली भरती SSC त्वारा जे एच्टी भरती के लिए अधिसूचना जारी की गई है इस भरती के तहट भारत सरकार के विभिन मंत्रालेयों विभाग और संगठनों के लिए जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर जूनियर ट्रांसलेटर आदी के पदों पर भरती निकाली गई है आविदन प्रक्रिया सुरू है और आविदन करने के इंतिमति थी 26 अगस्त है इचोग उमिद्वारिस के आधिकारिक वेबसाइट ssc.jov.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं आविदन करना एकदम नहीं सुल्क है इस भरते के लिए जरूरी है कि आपने किसी मानिता प्राप्त व आपको 35,000 रुपए से लेकर 1,42,000 रुपए तक के सैलरी दिये जाएंगे भरते से संबंधित सर्टिक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को देख सकते हैं वाहन रजिस्टेशन और ड्राइविंग लाइसेंस से लिंक फोन मॉबाइल नमबर और पता अपडेट नहीं है कारवाई के तहट इन से जुर्माना वसूला जाएगा साथी संबंधित वाहन का रजिस्टेशन और चालक का ड्राइविंग लाइसेंस भी निलंबित किया जा सकता है सभी जिलों के जिला परिवहन पता धिकारी को इस आयुस्मान कार्ड बनाने में सारन जिला में सबसे आगे बिहार में आयुस्मान भारत प्रधान मंतरी जन आरोगे योजना और मुख्य मंतरी जन आरोगे योजना के तहट आयुस्मान कार्ड बनाने का वसेस अभियान चलाया जा रहा है आयुस्मान कार्ड बनाने के अंतम में सारन जिला सबसे आगे हैं, यहां के जिलादि कारी अमन समीर्ड ने बताया कि इस अभ्यान के तहद अब तक सारन जिला के लगभग 20,6000 नै लाभकों गार बनाये इस से ते शारा जिला राजिय में अबल जिलों में सामल हो गया है विहार वाटन में आज हम बात करेंगे काकूलत जयुक्व रपात के बारे में यह जयल प्रपात विहार के 9कुर 2 जिले में इसकी प्रया कर्तेक खुबसूर्ती देखते बनती है इस जयुक्त में कई जल प्रपात बंद था लेकिन उद्खाटन के बाद इसे सैलानियों के लिए खोल दिया गया है। यहाँ पर अब आपको आकरसक रेलिंग सुन्दर सीरिया, सेलफी पॉइंट और भी कई आकरसक दीजे देखने को मल जाएंगे। अब कोचिंग संचालकों को संस्थान के निवंधन के लिए पोर्टल किया जाएगा विक्सित। एक नया निर्देश जारी किया गया है। इसने निर्देश के तहट सभी कोचिंग संस्थानों के आउनलाइन निवंधन के लिए पोर्टल विक्सित करने की तयारी है। अनुभर प्रमान पत्र आधार कार्ट की फोटो कॉपी बच्चों की संख्या राधी पोर्टल पर अप्लोड करने होंगे। पित्री पक्षमेला के तहट परिटन विभाग लेकर आया है सांदार टूर पैकेज। पित्री पक्षमेला 17 सितंबर से शुरू हो रहा है। इस अफसर पर स्रधालू अपने पूरवजों के आत्मा की सांती और मुक्ती के लिए पिंड़दान करते हैं। बिहार में ये पिंड़दान के लिए लोग गया और पुनपुन दो जगों पर जाते हैं। इस विदेश में रहने वाले स्रधालों के लिए भी यहां इपिंड़दान की सुविधा दी जाती है। अब इसे बीच बिहार राजे परिटन विकास निगम ने भी इस अफसर पर परिटकों के लिए पांच तरह के टूर पैकेज लेकर आया है। इस टूर पैकेज के तहत लोगों को बोद गया नालंदो और राजगीर की सेर कराने की तैयारी है। आप चाहें तो निगम की वेबसाइट पर जाकर इस टूर पैकेज की ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं। इस पैकेज में आपके जाने, आने जाने, ठहरने और खाने पीने से लेकर पूजो और पूजन सामगरी, पंडित, सभी के वेवस्ता उपलग्द करवाई जाएगी। इससे संबंदित अधिक जानकारी के लिए आपको विभा की वेबसाइट पर विजिट करना होगा। इस लिए आधारकार की जरूरत पड़ती ही है, इसलिए आधारकार बनवाते समय हमें कई बातों पर ध्यान रखना जरूरी होता है, इस दौरान यदि एक भी गलती हुई या गलत जानकारी दी तो यह आप पर भारी पर सकते हैं, आधारकार में कई ऐसी भी चीज़े हैं, निहान पूर्वक जानकारी दे, बिहार के इस दिले में 1600 करोर के निवेस पर अडानी समो का बयान, बिहार के नवादा के वार्सली गंज में 6 MTPA शमता वाली सिमिंट ग्राइंडिंग यूनिट को अडानी समूत वारा तयार किया जाने वाला है, बीते दिन इसकी आधार सि निवेस और विकास के प्रति, उनकी सरकार की प्रति बदता का एक प्रमान है, वहीं इस मौके पर अडानी समो के अंबूजा की तरफ से भी जानकारी दी गई है, ये कंपनी राज्य में कुल 600 करोर रुपे का निवेस करने वाली है, पहली बार ये कंपनी बिहार में अपना निवेस करेगी, कंपनी ने बताया है कि भविस्ते में और विस्तार के लिए परियाप्त जमीन का प्रावधान कर लिया गया है, इसमें बहुत कम पुन्जिगत व्याई के साथ समय पर चालू कर लिया जाएगा, ग्यांदी पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन स्कूल आवंट नेने के लिए इस स्कूल का अवंटन किया जाएगा, पंजियन के लिए पहले से पांचवी तक में नावंकन के लिए समय सीमेक्टिस जुलाई तैकी गई थी, और बचों को स्कूल का अवंटन दो अगस्ट तक ही आजाना था, जिसे बरहा कर साथ अगस्ट तक कर दिया गय प्रदेश की चार लाग से भी जादा किसानों को सिचाई के लिए मिलेगा बिजली कनेक्शन चार लाग हसी हजार किसानों को बिजली कनेक्शन दिया जाएगा ये लक्ष बिहार सरकार ने निर्धारित किया है अपने इस लक्षो को पूरा करने के लिए बिजली कंपनी किसानों के दरवाजे पर जाएगी इसके लिए गाउं से लेकर पंचाय तक विसीय से सिवीर का आउजन किया जाएगा दोगों तक ही ये बिजली कनेक्षन इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि राजसरकार की कोशिस है कि हर खेत तक सिचाय का पानी पहुँचे किसानों को ये बिजली देने का फैसला चोथे क्रिसी रोड मैप के थेत लिया गया है आगामी तीन वर्स में इस लक्षे को पूरा करने की बात कही गई है बिहार की नौ महिला मुख्या को स्वतंतरता दिवस के अबसर पर पिये मोधी करेंगे सम्मानत बिहार के आकांक्षी प्रखंडों से स्वतंतरता समारों में सामल होने के लिए 61 दमपतियों को मिले निमंतरन के बाद अब बिहार की नौ महिला मुख्या को भी निमंतरन मिला है यह सभी महिला मुख्या यह सबसर पर विसे सतीती के तौर पर बुलाई गई है यहां ये सभी सुवतंतरता दिवस के दिन अपने उत्क्रिष्ट कारियों के लिए पिये मोधी द्वारा सम्मानित के जाएंगे दिन महिला मख्याओं को इस समारों में आने के लिए निमंतरन मिला है उसमें पूर्वी चंपारन की सुनीता देवी, बकसर से रेखा देवी, खगरिया से आखांग्शा बसू, जहाना बाद से सिम्रन राज, रहतास से स्वेता सिंग, समस्तिपूर से बेबी देवी, कटिहार से भारती कुमारी अररिया से रूबी सोहाब और सारन से गुंजन देवी का नाम सामिल है, नोट कर ले रेलवे का ये नंबर, खाना मंगवाने से लेकर कई सिकायतों का होगा समाधान, ट्रेन से यात्रा करना सभी वर्गी के लोगों के लिए काफे के फायती और आराम दाय मंगवाना चाहते हैं, तो आपको वाट्चेप नंबर 8750001323 पर मैसेज करना होगा, इस नंबर के जरी आपको खाने पीने की कई सुविधाय मिल जाएंगी, वहीं यदि आपको ट्रेन में किसी तरह की समस्या या परिशानी हो रही है, तो आप रेलवे पुलिस के वाट्च चार सुने पर कॉल मैसेज करके सिकायत भी कर सकते हैं, यस चोपरा के फिल्म में काम करने को लेकर मनोज वाजपी का बयान, विहार में इसे अपना संबंद रखने वाले बॉलिवुड अभिनेता मनोज वाजपी अपने फैंस के बीच काफी पसंद किये जाते हैं, अभी हा कि फिल्म में उनके किरदार के कुछ और सीन्स भी होने चाहिए थे, उन्होंने बताया कि वीर जारा में काम करने का मेरा अनुभग अच्छा रहा, नेकिन हाकिकत यह है कि मैंने फिल्म के लिए तीन दिल्ली और फिर एक दिन अमरित सर में सूटिंग की थी, चार दिन में मे मेरा काम खत्म हो गया था, मैं फिल्म में महमान था, यह चोपरा और टीम ने मुझे अच्छी इज़द दी थी, मैं इस बात से खुश हूं कि यह चोपरा जैसे वेक्ति के फिल्म में काम करने का मौका मिला। यह समस्या भी जल्द ही खत्म हो जाएगी, क्योंकि BSNL अपनी 5G सर्विस की टेस्टिंग कर रहा है, BSNL 4G सर्विस को रोल आउट करने के साथ ही 5G पर भी खास दियान दे रहा है, इससे लिकर टेलेकॉम मिनिस्टर जोती रादित्य सिंद्या ने भी एक वीडियो सेर किया है, बिहार में मौसम ले रहा तेजी से करवट, बिहार का मौसम तेजी से करवट बदलता दिखाई दे रहा है, बदलते मौसम के 7 लोगों को उमस वाली गर्मी से रहात मल रही, आज भी प्रदिस में कई जगों पर अच्छी वर्सा की संभावना है, वहीं के संगन्ज, पुलिस ने जब्त किया है इस दौरान पुलिस ने दो तसकरों को भी गिरफ़तार किया इस मामले को लेकर थाना अध्याक्षु प्रसांत कुमार राय ने जानकारी दी है उन्होंने बताया है कि सूचना मिली कि एक कार में एनेच के रास्ते सराब की खेप अररिया की तरफ आने वाली है इस सूचना के आलोक में मामले के सत्यापन के लिए गस्ति शुरू कर दी गए आसनपुर टूल पलाजा के नजदीक कई वानों की चेकिंग भी की जा रही थी इसी दौरान सराब तसकर गिरफ्त में आये साथ ही गारी में 943 बुतल नेपाली देशी सराब बरामत किये गए 65 मोबाइल फोन और 27 सिम कार्ड के साथ पुलिस की पकर में आया साइबर अपराधी इन दिनों साइबर अपराधियों से बचकर रहना आम लोगों के लिए काफे चुनौती खरी कर रहा है आई दिन गी लोग लोगों से ठगी के लिए नय पैतरे अपना रहे हैं साइबर पुलिस भी हमें इन साइबर ठगों से बचने के लिए आगा करती रहती है इसी करी में पुलिस ने ऐसे साइबर अपराधियों को धर दबोचा है जो भोले भाले लोगों को लालच दे कर उनके पहचान पत्र का इस्तेमाल कर बैंकों में खाता खुलवा उनके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करने का काम करते थे इस मामले में पुलिस ने एक युवक को ट्रॉली बैक के साथ किरफतार किया है इसमें से 65, मुबाइल फोन और 27 सिम कार्ड भी वरामद के गये है पुछताज के बाद ये पता चला कि ये मुबाइल फोन चोरी के है इसका साथ ही पुलिस को देखते ही फरार हो गया मेडिया में चल लए खबरों के मुताबिक इन साइबर अपराधियों का गिरोज जारकन में साइबर अप्राधियों को चोरी की मोबाइल देता था इस मामले में पुले सागे की छान में इनकर रही पटना एरपोर्ट और पटना सिटी के गुरुद्वारा को मेट्रो रेल से जोरने के लिए तैयार होगा डीपी आर पटना में मेट्रो का विस्तार हो रहा है से पहले राइट से मंजूरी लेनी होगी मालूम हो कि पटना मेट्रो के दो कॉरिडोर का अभी निर्मान किया रहा है जिसमें दानापुर से खेमनी चक तक कॉरिडोर एक मनाया जा रहा है वहीं पठना स्टेशन से न्यू आईगेस बीटी तक कॉरिडोर दो का निर्मान किया जाएगा। जदियू ने सिवान में कई पार्टी सदस्यों पर इस मामले में की कारवाई। सिवान जिला जदियू कमिटी ने पार्टी के जिला अध्याक्ष विनाय सिंग समेद आधा दर्जन सदस्यों पर बरी कारवाई की है। सुप्रीम कोर्ट में आरक्षन को लेकर एलान के बाद बिहार में कई नेताओं द्वारा इसका विरोध शुरू हो गया है। इस मामले को लेकर नेजाप रतिपक्ष तिजस्वी आदम ने प्रेस कॉन्फिन्स किया। इस दोरान उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतिजार कर रहे थे अब इस मामले को लेकर हम लोग कोर्ट जाएंगे। तिजस्वी आदम ने कहा कि सुरू से ही बीजेपी भारतिय जाती जनगन्ना के खिलाफ है। बीजेपी विसेश राजे का धर्जा नहीं देना चाहती है। महागटबंदन ने पिछले अतिपिछलों का जो आरक्षन बरहाया है। उसको बीजेपी अनुसूची नौ में डालना नहीं चाहती है। आगे जस्वी आदम ने इस मुद्धे पर सरक से सदन तक लड़ाई लगने की बात कही है। केंद्रिय मंत्री गिरीराज सिंग ने के तंज पर कॉंग्रिस प्रदेश अध्यक्स अखिलेश प्रसाद का पलटवार। अहीं तो राहूल कांधी बोल रहे हैं। कॉंग्रिस की आवाज को दबाया नहीं जा सकता है। आज भारत और स्रीलंका के बीच वंडे मैच का दूसरा मुकाबला। आज दूसरे वंडे मैच भारत स्रीलंका के खिलाफ खेलने के लिए मैदान में उतरेगी। ये मुकाबला कोलंबो के के आर प्रेमदास स्टेडियम में होने वाला है। दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला भारतिय समय के नुसार दहाई बजे शुरू होगा। आपको बता दे कि पहले वंडे का मुकाबला दोनों टीमों के बीच काफी रुमान चक देखने को मिला था, दोनों ही टीमों के बीच ये मुकाबला टाई होकर खत्म हुआ है, हाला कि आज देखना है कि भारती टीम स्रिलंका को पच्छारने के लिए क्या रनीती अपना दी है आपके मुदाबिक दोनों टीमों में से किसका पलरा भारी रह सकता है? हमें कॉमेंट में लेका जरूर बताएं कई कार्णों से दर्ज़े भारत के दिहास में आज की तारीक आज कही दिन वर्ष 1929 में भिनेता गायक निर्देशक किसोर कुमार का जन्म हुआ था आज कही दिन वर्ष 1935 में गवर्मेंट आफ इंडिया एक्ट 1935 को ब्रेटिस राज साही की मंजूरी मिली थी आज कही दिन वर्ष 1956 में देश का पहला प्रमानू अनुसंधान रियक्टर अपसरा शुरू हुआ था आज कही दिन वर्ष 1967 में विस्वे के सबसे लंबे चिनाई बांध नागारजुन सागर का निर्मान हुआ था आज कही दिन वर्ष 2008 में सरकार ने भारतिय जहाज राने निगम को नवरत्म का दर्जा दिया था आज की वारल खबर में हम बात करेंगे इव्यम में धांधली को ले कर किये जा रहे दावे के बारे में टाइम्स एक्सप्रेस नाम के यूटूब चैनल पर इव्यम को लेकर गलत दावा किया जा रहा है यहां वीडियों के थमनेल में एवियम धांदली और सरकार गिने से संबंधित बाते कही जा रही है निकिन आपको बता दी कि इस दावे में कहीं से कोई सचाई नहीं है एवियम में इस तरह के कोई धांदली नहीं हुई है पी आईबी फैक्ट ने भी इस सेर करते वे इसे पूरी तरह से फरजी बताया है इसलिए इस तरह की खबरों को सेर करने से बचे स्वतंतरता दिवस के अफसर पर अमित सा ने हर घर तिरंगा लगाने की की का अपील इस स्वतंता दिवस के अबसर पर एक बार फिर से हरगर तिरंगा के शुरुवात की जा रही है हरगर तिरंगा के शुरुवात स्वतंतरता दिवस को खास बनाने के लिए हो रही है इस अभियान के थाह दागामी 9 से 15 अगस्त तक अपने घ़रों में तिरंगा लहराने की अपिल केंद्री ग्रह मंत्र रिया मत्साने की है साथ ही उन्होंने कहा है किसका सेल्फी हर घर तिरंगा वेबसाइट पर अप्लोड करें उन्होंने अपने सोसल मीडिया एक्स प्लेटफॉर्म के जरिये कहा कि हमारा राश्ट्री द्वज तिरंगा त्याग निश्टा व सांती का प्रतीक है। में कॉमेंट में लेका जरूर बताएं तो हमारा पहला सवाल है। में प्रवेश करने के लिए इंडिया को लॉंच किया है। बिहार की किस अस्थान पर जून 1549 में हुमायू और सेर्शा सूरी का युद्ध हुआ था। आप्सन अबक्सर आप्सन बी चंपारन आप्सन सी है चौसा आप्सन डी है मुझापरपूर इसका सहींतर है चौसा गंगन अधी बिहार में किस दिले से प्रवेश करती है। आप्सनेए पटना-प्सन-बी उभूजपूर अपसनन यत् है कैमूर के सवार का आप लोगों बहुत बहुत सारे लोगों ने प्रत जवाब हमें हमारी कॉमेंट सेक्षिन बॉक्स में आज के सवाल क्यों दिलिकी घटना के बाद बिहार में कोचिंग संस्थानों के निमद्धन पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंड में लेका ज़रूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहा बिहारी नियूज और आप यूटूप से देख रहे हैं तो चनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना अगर आप फेस्बूक से देख रहे हैं तो पेच को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद